हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। फ्रेंड्स, नोबेल पुरस्कार 2023 की यहाँ पर घोषणा कर दी गई है और इसमें रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और चिकित्सा के फील्ड में नोबेल प्राइज़ की अनाउंसमेंट कर दी गई है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, छः क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है और इन तीन पुरस्कारों को अभी घोषणा करी गई है। बाकी तीन भी जब घोषणा हो जाएगी उनको भी हम आने वाले वीडियोज़ में कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। तो चलिए वीडियो को अब स्टार्ट कर लेते हैं आपके पहले क्वेश्चन से। रसायन विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे रसायन विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया जा रहा है मोंगी जे बावेंडी, जो कि फ्रांस से हैं। इनके साथ लुई ई ब्रूस अमेरिका के और एलेक्सी आई एकिमोव जो कि रूस के हैं, इन तीनों को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। फ्रेंड्स, बात करते हैं ये पुरस्कार क्यों दिया गया है इन्हें। तो इनको यह पुरस्कार क्वांटम डॉट्स की खोज और संश्लेषण के लिए दिया गया है। और ये रसायन विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो ये Royal Swedish Academy of Sciences जो कि स्टॉकहोम स्वीडन में है, इनके द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है। बात करें यहाँ पर पुरस्कार राशि कितनी दी जाती है, तो यहाँ पर 11 मिलियन स्वीडिश क्रोना दिया जाता है। ओके फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन रहने वाला है यहाँ पर, भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अब बात हो रही है फिजिक्स के क्षेत्र में, तो यहाँ पर भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में ये दिया जाने वाला है पियरे एगोस्टिनी जो कि फ्रांस से हैं, फेरेंक क्रॉस जो कि हंगरी से हैं इनके साथ, और एनी एल व्हीलर जो फ्रांस से हैं, इन तीनों को यहाँ पर दिया जा रहा है भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार। तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बात करते हैं ये पुरस्कार इन्हें क्यों दिया जा रहा है। यह पुरस्कार इन्हें पदार्थ में इलेक्ट्रॉन गतिशीलता के अध्ययन के लिए प्रकाश के एटोसेकेंड पल्स उत्पन्न करने वाले प्रयोगात्मक विधि को खोज करने के लिए दिया गया है। तो इससे जुड़े सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को यहाँ पर हम कवर करेंगे। भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो ये दिया जाता है again Royal Swedish Academy of Sciences Stockholm Sweden के द्वारा। यहाँ पर पुरस्कार राशि होती है एक करोड़ स्वीडिश क्रोना, जो कि करीब आठ करोड़ रुपए के बराबर होती है। और 2022 में ये किसे दिया गया था? ये दिया गया था एलन एस्पेक्ट जो कि फ्रांस से थे, जॉन एफ क्लॉजर जो कि अमेरिका से थे, और इनके साथ साथ एंटोन जिलिंगर जो कि ऑस्ट्रिया से थे, इन तीनों को। ठीक है, तो 2022 में ये तीनों को ये दिया गया था। फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स, 2023 में नोबेल पुरस्कार चिकित्सा में दिया जा रहा है कैटलिन कारिको, ये जो है हंगरी से हैं। और साथ में बात करें ड्रू वीसमैन की, तो ये हैं अमेरिका से। तो इन दोनों को यहाँ पर दिया जा रहा है नोबेल पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र में। तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों।
बात करेंगे इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। यहाँ पर देखिए, यह पुरस्कार इन्हें न्यूक्लियोसाइड बेस संशोधन से संबंधित उनकी खोजों के लिए प्रदान किया जाएगा, जिसके कारण कोविड नाइन्टीन के खिलाफ प्रभावी एमआरएनए टीके का विकास संभव हो सका था। और चिकित्सा के फील्ड में नोबेल पुरस्कार प्रदान कौन करता है? तो देखिए, करोलिंस्का इंस्टीट्यूट जो कि स्वीडन में है, इनके द्वारा चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। और यहाँ पर पुरस्कार राशि होती है 1.1 करोड़ स्वीडिश क्रोनर, जो कि 10 लाख डॉलर के बराबर होती है। और फ्रेंड्स, बात करें इसके साथ में 2022 में ये किससे दिया गया था, तो ये स्वांते पैबो जो कि स्वीडन से थे, इनको 2022 में ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन रहेगा, नोबेल पुरस्कार किन की याद में हर साल दिया जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो यहाँ पर हर साल नोबेल पुरस्कार दिया जाता है अल्फ्रेड नोबेल की मेमोरी में। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। देखिए, अल्फ्रेड नोबेल का जन्म स्वीडन में 21 अक्टूबर 1833 को हुआ था। उन्होंने डायनामाइट नामक विस्फोटक का आविष्कार किया था। 10 दिसंबर 1896 को इटली के सॉन रेमो में अल्फ्रेड नोबेल का देहांत हो गया था। और फ्रेंड्स, इसी 10 दिसंबर को यहाँ पर नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका फ्रेंड्स यहाँ पे, नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? तो फ्रेंड्स, नोबेल पुरस्कार को टोटल छः फील्ड्स में दिया जाता है। तो अभी हमने बात की है तीन फील्ड्स की, यानी कि फिजिक्स की, केमिस्ट्री की और साथ में मेडिसिन की। बाकी तीन जब अनाउंस हो जाएंगे तो उनको भी हम आने वाले वीडियोस में कवर करेंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ओके, देखिए तो बढ़ते हैं, बात करेंगे कौन कौन से छः क्षेत्र हैं जहाँ पर इस पुरस्कार को दिया जाता है। ठीक है, तो देखिए, चिकित्सा, भौतिक, रसायन, शांति, अर्थशास्त्र और साहित्य, ये छः ऐसे फील्ड्स हैं जहाँ पर नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। फ्रेंड्स, बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नोबेल पुरस्कार हर साल कब दिया जाता है? तो मैंने आपको अभी अभी बताया कि नोबेल पुरस्कार को हर साल 10 दिसंबर को दिया जाता है। तो इसका डिटेल में एक्सप्लेनेशन देखिए। नोबेल पुरस्कार के विजेताओं की घोषणा प्रतिवर्ष अक्टूबर में की जाती है और 10 दिसंबर को अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर इसे दिया जाता है। ठीक है, तो घोषणा इसकी अक्टूबर में हो जाती है, बट ये दिया कब जाता है? ये 10 दिसंबर को यहाँ पर दिया जाता है। बढ़ते हैं फ्रेंड्स आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पहली बार नोबेल पुरस्कार कब दिए गए थे? तो फ्रेंड्स, पहली बार नोबेल पुरस्कार दिया गया था 10 दिसंबर 1901 को। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखिए, नोबेल पुरस्कार 1901 में सबसे पहले हेनरी डुनांट और फ्रेडरिक पैसेसे को मिला था। तो यहाँ पर इन दोनों को पहला नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पे रहने वाला है, चिकित्सा क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। अभी हमने पढ़ा था इसके बारे में, करोलिंस्का इंस्टीट्यूट जो कि स्वीडन में है, ये देता है चिकित्सा यानी कि मेडिसिन के फील्ड में नोबेल पुरस्कार। फ्रेंड्स, अगर यहाँ पे फिजियोलॉजी भी देता है तो इसका मीनिंग यही है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। ऐसे हमने डिस्कस किया कि छः क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, तो भी आप देख रहे हैं कि चिकित्सा के क्षेत्र में करोलिंस्का इंस्टीट्यूट जो कि स्वीडन में है, ये प्रदान करता है नोबेल पुरस्कार को। बाकी फील्ड्स जो हैं, बाकी क्षेत्र जो हैं पांच, उनको हम डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन ये नोबेल पुरस्कार को देते हैं। ठीक है, तो देखिए, शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करते हैं? तो नॉर्वे की जो संसद है स्टॉर्टिंग, इनके द्वारा जो चुनी गई पांच सदस्यीय समिति होती है, ये प्रदान करते हैं शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार। इसके साथ रसायन विज्ञान और भौतिकी विज्ञान और साथ में अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है the Royal Swedish Academy of Sciences जो कि स्वीडन में है, इनके द्वारा। नेक्स्ट रहेगा फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन देता है? तो साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार स्वीडिश एकेडमी जो कि स्वीडन में है, इनके द्वारा ये नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। और बात करें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में तो ये दिया जाता है Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा। ठीक है, तो ये हो गया सारे यहाँ पर संस्था जहाँ पर नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा यहाँ पर देखिए, दो अलग अलग क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले और एकमात्र महिला कौन थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो पहली और एकमात्र महिला जिन्हें दो बार नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है वो है मैरी क्यूरी। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। समझते हैं इसके बारे में डिटेल में इन्हें कौन कौन से क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तो मैरी क्यूरी को 1903 में भौतिकी के लिए यानी कि फिजिक्स के लिए और 1911 में रसायन विज्ञान यानी कि केमिस्ट्री के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। राइट फ्रेंड्स, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा यहाँ पर, दो अलग अलग क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले पहले पुरुष कौन थे? महिला है मैरी क्यूरी। अब आपको बताना है पुरुष कौन है जिन्हें दो बार नोबेल पुरस्कार दिया गया है अलग अलग क्षेत्रों में। तो ये है friends Linus Pauling, option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए इन्हें किस किस क्षेत्रों में दिया गया है। तो लीनस पॉलिंग को 1954 में रसायन विज्ञान के क्षेत्र में और 1962 में शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले सबसे कम उम्र की व्यक्ति कौन है? तो सबसे कम उम्र की व्यक्ति जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है वो है मलाला यूसुफज़ाई। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। और देखिए समझते हैं इसके बारे में डिटेल में यहाँ पर।
देखिए, मलाला यूसुफज़ई शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2014 में इन्हें दिया गया था और ये पाकिस्तान देश की हैं। नोबेल पाने वाले सबसे उम्र दराज व्यक्ति की बात करें तो ये कौन है? यह है John B Goodenough. Young आपसे पूछा जाए तो ये हैं मलाला यूसुफज़ई। और अगर आपसे पूछा जाए कि ओल्डेस्ट पर्सन कौन है तो ये हैं जॉन बी गुड इनफ, जिन्हें 97 साल में ये अमेरिकी वैज्ञानिक हैं और जर्मनी देश के हैं। इनको 2019 में इस पुरस्कार से यानी कि रसायन के क्षेत्र में इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए, किसी एक क्षेत्र में अधिकतम कितने लोगों को नोबेल पुरस्कार दिया जा सकता है? तो फ्रेंड्स, किसी एक क्षेत्र में अधिकतम सिर्फ तीन लोगों को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। ठीक है, देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा यहाँ पर, प्रथम भारतीय कौन थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो फ्रेंड्स, पहले ऐसे भारतीय जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था वो थे Rabindranath Tagore. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इनसे जुड़े सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था और इनको ये नोबेल पुरस्कार 1913 में दिया गया था। ठीक है, और साथ में रविंद्रनाथ टैगोर को उनकी रचना गीतांजलि के लिए ये नोबेल पुरस्कार दिया गया था। फ्रेंड्स, ऐसे भी आता है कि गीतांजलि के रचयिता कौन है, तो ये है रविंद्रनाथ टैगोर। तो आप इसको भी यहाँ पर साथ में याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1979 में नोबेल पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो प्रथम भारतीय महिला जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था वो थी Mother Teresa. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट रहेगा यहाँ पर नोबेल पुरस्कार मरणोपरांत दिया जाना कब समाप्त किया गया? तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मरणोपरांत यानी कि पॉस्थुमसली जो है नोबेल पुरस्कार दिया जाता था, बट इसको जो है 1974 में बंद कर दिया गया, यानी कि 1974 के बाद पॉस्थुमसली यहाँ पर अब नहीं दिया जाता है नोबेल प्राइज़ को। नेक्स्ट देखिए, अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई थी? तो अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स में नोबेल पुरस्कार को शुरू किया गया था 1969 में। राइट आंसर है option number D. Next question, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में अब तक कितने दो भारतीयों को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स, इकोनॉमिक्स की बात हो रही है यहाँ पर, तो आपको बताना है कि यहाँ पर इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र में अब तक के जो दो भारतीय नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति हैं उनके नाम क्या हैं। ठीक है, तो ये है एक अमर्त्य सेन जिन्हें 1998 में ये पुरस्कार दिया गया था, और साथ में है अभिजीत बनर्जी जिन्हें जिन्हें 2019 में ये पुरस्कार दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, उपयुक्त दोनों। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अमर्त्य सेन पहले भारतीय थे जिन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में 1998 में नोबेल पुरस्कार मिला था। राइट फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन रहने वाला है यहाँ पर, पहला नोबेल पुरस्कार 1903 में किस महिला को मिला था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो 1903 में पहली महिला जिन्हें ये नोबेल पुरस्कार दिया गया था, पहला नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ये थी मैरी क्यूरी। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए।
देखिए, 10 दिसंबर 1903 को उन्हें भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था। मैरी रेडियो एक्टिविटी की खोज के लिए काफ़ी प्रख्यात थी। मैरी क्यूरी पोलैंड देश की रहने वाली थी। तो आपसे अगर देश पूछा जाए तो ये पोलैंड देश की रहने वाली थी और इन्होंने रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी। तो फ्रेंड्स, ये हो गए आपके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में। इस टॉपिक से हमने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए यहाँ पर कवर कर दिए हैं, ओके। और जैसे मैंने आपको बताया है कि बाकी जो तीन फील्ड की अनाउंसमेंट जैसे होती है, हम इस चैनल में आपके लिए वीडियो ज़रूर लाएंगे। तो अब आता है आपका छोटा सा टेस्ट, जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। आपका पहला क्वेश्चन रहेगा यहाँ पर, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन थे? तो ये आपको एक बताना है। और साथ में एक और क्वेश्चन है, देखिए, अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई है? तो ये है फ्रेंड्स दो क्वेश्चंस जिसके आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। और फ्रेंड्स, इसके साथ मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारी जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है वो है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर आपको Ravi Sir की All Subject GK और Current Affairs की PDF both in English medium and Hindi medium मिल जाएगी। तो काफ़ी अच्छा कंटेंट आपको एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। तो अगर आप चाहें तो जा कर के इस वेबसाइट से बाय कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जनवरी से लेकर के अगस्त तक का लास्ट एट, एट मंथ का पेड पीडीएफ मिल जाएगा और साथ में Polity का जो फाइव थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस हैं ये भी यहाँ पर आपको पीडीएफ प्रोवाइड किया गया है। तो चाहें तो जा कर के विज़िट करके आप इसे बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। Until then, thank you, have a nice day.